Hello everyone, my name is Sartak and I welcome you all to the YouTube channel of Planet Study Class 12th Board exams की date sheet आ चुकी है तो अभी तक जो हमारा New Year पे कहीं जाने का प्रोग्राम दाना उन सब सपनों पे हमारे पानी फिर चुका है हमारी 31st December की जो रात है वो Star Screen Award देख कर ही जाएगी Reason being क्योंकि अब date sheet आ गाई है तो थोड़ा सा pressure आ गया होगा आप सब के mind पे तो फटाफट से date sheet को discuss करते हैं Commerce वालो, क्या मक्खन date sheet आई है आप सब की हर exam में minimum 4 days का gap है अगर entrepreneurship का exam हम साइड में रखता है हर exam में minimum 4 days का gap है अराम से आप त्यारी कर सकते हो आपको अब ये नहीं कि आपको revision करके subjects को रखना है, नहीं आप अराम से त्यारी कर लो, revision आप उन holidays में कर सकते हो क्योंकि plenty of time आपके पास है अराम से सारे subjects 2-3 बार आप उन holidays में revise कर सकते हो और entrepreneurship ये जो subject है ने इसको थोड़ा सा underestimate मत करना मेरा personally one of the favorite subject है ये exam देने के बाद मेरा favorite subject बना क्योंकि 2014 में मैं pass out हुआ था और मेरे 100 on 100 आया थे entrepreneurship में, तो entrepreneurship की ओएसे मेरी percentage एकदम बूम कर गई थी तो इस subject की कदर करना जिसके पास भी ये subject है, ये subjects आपकी percentage को scale कर सकता है next चलते है, science taste sheet की तरफ खुश हो जाओ, physical education आपका first exam है, अभी तक की सबसे वड़ी problem क्या होती थी, physical education की जो book है ना, वो हम December में उठाते थे 2 से 3 महीने च्छे सरटाफिकेशन करते थे और फिर 1 से 2 board exam के बाद physical education का paper होता था, तब तक जितना रटा है, वो सारा निकल गया दिमाग से अब वो problem नहीं है, first exam physical education का है, ताजा ताजा रटाफिकेशन हमारे याद है, निमोनिक्स जो हमने बनाए थे, वो सारे हमें याद है, और उसके body हमने paper दे दिया, उसके बाद, physical education के बारे में कोई knowledge नेने की जरूरत नहीं है कोई रटा वह हमें याद करने की जरूरत नहीं है तो यह सबसे बड़ी problem थी, जो हमारी solve हो गई, इसके अलावाद, जितने भी board exam students है, उनको एक बात याद रखनी है कि IITJE और NEET exam की जब वो preparation कर रहे है, तो वो यह सोचते हैं यार हमना entrance exam की preparation करते हैं board पे ध्यान नहीं देते कि board के तो रामसे हो जाएगी नहीं, 200 meter raise, 1200 meter raise दोनों में हमें running ही गंड़नी होती है problem is 200 meter में आपको starting से 100% energy लगानी है 1200 meter में आपको equally energy distribute करनी है, जिससे last lap में आप 100% concentration और energy के साथ raise जीत सको same होता है board exams के साथ बच्चे क्या करते हैं, entrance exam की अच्छे सा त्यारी करते हैं board exam को ध्यानी देते, less than 75% marks आ जाते हैं वो बहुत ज़्यादा गलते हैं, आपको दोनों exam की different strategy बनानी चाहिए और उसे की according preparation करनी चाहिए अब चलते हैं, humanities stream की date sheet की तरफ, political science छोड़ कर, हर exam में minimum 7 days का break है मतलब कुछ-कुछ subjects ऐसे हैं की 3-4 important chapters जो हमने start भी नहीं करे हैं वो हम उसमें start करके खतम कर सकते हैं, इतने जादा holidays हैं तो जो career oriented students होते हैं जोनों humanities लिया है, उनका target है IAS करना, तो क्या करते हैं subjects को खोल-खोल के पढ़ते हैं, बड़े emotional होके पढ़ते हैं कि मैं deep knowledge लूँगा आगे चल कि मुझे IAS करना है, तो मुझे उसकी preparation में असानी होगी बिल्कुल भी ये strategy नहीं use करनी हैं आपको reason being, आपको ये याद है अपने दस दिन पहले क्या खाया था, आपको ये याद आपने 5 घंटे पहले exact moment पे क्या कर रहे थे, जो हमें इतना भी पुराना याद नहीं है, तो 3-4 साल बाद जो हम IAS का paper देगे, तो आप कैसे expect कर सकते हो, मुझे सारे subject detail में याद ओंगे, board exam की त्यारी करनी है, हमें IAS की preparation नहीं करनी है, बहुत सारे students यही घरबड करते हैं, unnecessary इतना सारा material वो पढ़ते हैं, जिसका use नहीं है तो knowledge के लिए नहीं पढ़ना है, exam के लिए पढ़ना है, right? ठीक है जी करते हैं इस वीडियो को यहीं पर एंड, entrance exams related, cut off related, जितनी भी tension होती है ना mind में, उसको थोड़ी देर के लिए postpone करतो, वो सारी tension लेने का काम हमारा है आपको कोई भी problem है, आप directly हमसे पूस सकते हो, concentration series learning technique series, इनकी complete 7 to 8 वीडियो की series हमने पहले ही बना रखिये, आप उनका link जो है description में चेक कर सकते हो, वो series आपको बहुत ज़्यादा help करेंगी, आपकी preparation को paste करने के लिए, और मिलते हैं आप, बहुत जल्द, next वीडियो में बाबाब